Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to connect your database with your backend. जी हाँ गाइस, तो आज का वीडियो बहुत ही ज्यादा ऑसम होने वाला है क्योंकि फाइनली फाइनली आज हम हमारे जो backend है उसको ऑफिशियल जो हमारा database है यूजिंग Mongoose एंड MongoDB उसको आज हम कनेक्ट करने वाले। तो मतलब ये कि हमारे backend का जो भी डेटा होगा वो हम हमारे database पे स्टोर कर सकते हैं। तो गाइस बिना किसी देरी के अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
ठीक है, तो आ, सबसे पहले तो गाइस database हम इसमें यूज़ करने जा रहे हैं MongoDB। सो अगेन आपको चलना पड़ेगा आपको MongoDB पे, एंड then आपको एटलस इस तरीके से ओपन करना पड़ेगा, MongoDB Atlas. And believe me guys, मैंने ऑलरेडी, जी हाँ गाइस, मैंने world best MongoDB course already upload कर चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो, सिर्फ I guess it's hardly three point something hours long, या sorry not three point something, it's five hours and twenty minutes long. इसमें बहुत कुछ मिलेगा एंड मैंने जो इस कोर्स में बताया ना आपको पूरे यूट्यूब में कहीं नहीं मिलने वाला है। इवन आपको पेड कोर्स में भी इतने औसम तरीके से हिंदी में किसी ने नहीं बताया होगा। एंड सारे फाइल्स मैंने शेयर की है, सब कुछ मैंने शेयर किया, तो इस वीडियो को भी जरूर चेकआउट कीजिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा, बिलीव मी बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। ठीक है, सो या guys this is it. So आप सबसे पहले ना साइन इन कर लीजिएगा, ठीक है। तो uh, आप चाहो तो ईमेल एड्रेस कर सकते हो या गिटहब के थ्रू कर सकते हो। I highly recommend to go with the Google at first, जो भी आपका नॉर्मल ईमेल हो कुछ भी है ना। सो गाइस आप देख सकते हो कि मैंने लॉग इन कर लिया है सिंपल, ठीक है। मैं फिर से एक और बार आपको बता रहा हूँ, आई हाईली रिकमेंड प्लीज़ इस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा। एटलीस्ट स्टार्टिंग का कुछ पार्ट मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो अंडरस्टैंडिंग, ये देखो installing MongoDB and associated components, ठीक है। बस इतना थोड़ा बहुत हार्डली दस पंद्रह मिनट का इसको एक बार चेक कर लीजिए, आपको बहुत हेल्पफुल होगी, ठीक है। तो सबसे पहले तो गाइस कुछ सेटिंग है जो आपको करना ज़रूरी है एंड that is सबसे पहले है ना, ये जो नेटवर्क का एक्सेस है इसको ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा कि भाई सब कुछ सेट है या नहीं, आपने अपने आप को एड्रेस I mean access दिया है कि नहीं अपने लोकल सिस्टम को, है ना। Network access and this is your database का एक्सेस भी जरूर चेकआउट कीजिएगा, आपको पासवर्ड पता होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। एंड then guys अब आपको सीधा आना होगा आपको अपने database पे, ठीक है। एंड then guys सीधा अब आपको आना है अपने database पे and here we have this connect वाला ऑप्शन, ठीक है। तो ये जो कनेक्ट वाला ऑप्शन है गाइस ये तो मैं अब आपको कल के दिन में बताऊंगा, बट याद ये है आपका database, आपको बस इतना ध्यान में रखना है। एंड गाइस मैं फिर से आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ, प्लीज़ इस वीडियो को एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा। इसके स्टार्टिंग के पंद्रह बीस मिनट का वीडियो, वीडियो जो होगा इंस्टॉलेशन वाला पार्ट, database को क्रिएशन करने वाला, बस उतना आप देख लीजिए एंड पासवर्ड कैसे क्रिएट करना है बस, ठीक है। क्योंकि मैं वापस यहाँ पे यूज़ करूँगा तो थोड़ा फिर मुश्किल हो जाएगा, लंबा चला जाएगा वीडियो। तो अभी फिलहाल आपको पता चल गया है ना। सो यार this is it. तो अब हम एक काम करते हैं, सबसे पहले आप यहाँ पे प्लस साइन जो है टर्मिनल ओपन करके आप इसको क्लिक कीजिए, तो अब आप एक और टर्मिनल पे आ जाओगे जहाँ पे आप सेम जो आपका रूट है अब उसको एक्सेस कर सकते हो, right. So we have a server, तो सी डी server पे मैं जाता हूँ, this is it, C L S में कर रहा हूँ मैं। अब इस वाले मैंने एक दूसरा प्रॉम्प्ट ओपन की, बेसिकली टर्मिनल, बिकॉज मुझे यहाँ पे चाहिए अब एक और पैकेज जिसका नाम है Mongoose, ठीक है। एंड मैंने ऑलरेडी MongoDB जो है उसको इंस्टॉल कर चुका हूँ, सो मेक श्योर आपने भी की हो, एंड वंस अगेन वो वीडियो आपको देखना पड़ेगा, सिंपल, ठीक है। एंड uh, या गाइस, अब मैं बार बार ये वीडियो वीडियो नहीं बोलूँगा, आप, आप इतने होशियार हो कि आप समझ चुके हो। So we have this Mongoose, आप देख सकते हो वीकली डाउनलोड बहुत ज़्यादा है, तो इसको कॉपी कीजिए, यहाँ पे आके आप पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। हमें टेंशन नहीं लेना क्योंकि नोडमॉन यहाँ पे रन कर रहा है। अब मैं आपको पैकेज डॉट जेसन फाइल पे दिखाना चाहूँगा। So now we have express and Mongoose as well, ठीक है। सो परफेक्ट। देखिए क्या करना होगा आपको, अगेन आपको ये जो server वाला फोल्डर है इस पर आपको एक न्यू फोल्डर क्रिएट करना होगा एंड आपको नाम देना है यूटिल्स, बेसिकली यूटिलिटी के हम नाम देते हैं उसको, and database dot J S, basically D B dot J S, ठीक है। परफेक्ट, सो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आप सोच नहीं सकते। सो इट्स अ कॉन्स्ट, हमें Mongoose को आ, ये जो कांस्टेंट वेरिएबल इसको मैं गेट कर रहा हूँ, you know, and require पे मैं लिख देता हूँ फ्रॉम Mongoose. सो अगेन आप समझ चुके हो कि ये जो मेरा वेरिएबल है इसमें सारा पावर आ चुका है Mongoose के, आ, चाहे उसके फंक्शंस कह लीजिए या प्रॉपर्टीज, ठीक है, मेथड्स एंड प्रॉपर्टीज वो ज़्यादा बेटर रहेगा, राइट। सो अब आपको बस लिखना ये है mongoose dot connect and then आपको ना यहाँ पे बेसिकली वो जो यू आर आई है उसको पास करना है। यहाँ पे आपको वो जो यू आर आई है उसको पास करना है, बेसिकली आपका जो भी यू आर एल होगा जिससे आप कनेक्ट करना चाहते हो, ठीक है। सो मैं चलता हूँ मेरे सी एम डी पे, सिंपल, ठीक है, टर्मिनल पे। यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि वी हैव अ Mongoose, आप डायरेक्टली इसके थ्रू इसको एक्सेस कर सकते हो। एंड वंस अगेन इसके लिए आपको वीडियो देखना पड़ेगा, आपको पता चल जाएगा, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है ये, ठीक है। तो ये एक तरीका है, मैं अगर आपको दिखाऊँ सो यहाँ पे जब अब मैं इस पर जाता हूँ एंड कनेक्ट पे क्लिक करता हूँ, सो एक तो मेरा ड्राइवर्स है, ड्राइवर्स मतलब Node.js, पाइथन, वो एक लैंग्वेज है, एक तरीका है कनेक्ट करने का। दूसरा तरीका है कॉम्पास, एंड मेरे पास ऑलरेडी कॉम्पास भी है। बाय द वे आपको MongoDB कॉम्पास लिखना पड़ेगा, MongoDB कॉम्पास इस तरीके से, ठीक है। सो ये MongoDB कॉम्पास के थ्रू भी मैं इसको एक्सेस कर सकता हूँ, ठीक है, कुछ इस तरीके से। एंड यहाँ पे मुझे एक इस तरीके का एक server दिखाई दे रहा है, ठीक है। And then we have this shell, तो ये वो सेल है जो मैं ये अब यूज़ करना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं सेल पे क्लिक करूँगा। सो, जब मैं सेल पे क्लिक करूँगा तो मुझे ये लिंक आ रहा है, तो बेसिकली ये मेरे ऑफिशियल server जो मेरा ऑनलाइन होस्ट हो रखा है, मतलब मैंने अभी तक की नहीं है, बाय डिफॉल्ट होता है, तो उससे कनेक्ट करने के लिए वो कोड था। लेकिन मैं क्या करूँगा, मेरा जो लोकल database है, ये देखो ना, Mongoose लिखते ही मेरा अब जो लोकल database है जो मेरे सिस्टम पे ही रहेगा डेटा, वो यहाँ पे आ चुका है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो MongoDB colon hyphen hyphen one twenty seven dot zero dot one, and ये वाला जो रूट है इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, मैंने कॉपी की, ठीक है, आपको पता चला मैंने कहाँ से कॉपी की थी उसको। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ const U R I equal to, आपको इस तरीके से लिखना पड़ेगा। एंड यहाँ पे आफ्टर ये जो फॉरवर्ड स्लैश है, आप कोई भी एक फाइल का नाम दे दीजिए। लेट्स से मैं लिख देता हूँ मन अंडरस्कोर एडमिन, ठीक है, बस इतना मैं लिख के छोड़ देता हूँ। या दिस इज इट, मेरा काम हो गया है, इसको कुछ नहीं करना है। अब यहाँ पे थोड़ा सा अच्छे से हम काम करते हैं ना, ये जो मेरा पार्ट है इसको मैं अभी क्या कर रहा हूँ, कमेंट कर दे रहा हूँ। क्या कर रहा हूँ, कमेंट कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे इतना मतलब इस तरीके से नहीं चाहिए, थोड़ा बेटर लगे, है ना। So let's go with connect your D B will be equal to fat arrow function. मैं इसको यहाँ पे सिंक्रो एसिंक्रोनस फंक्शन बनाना चाहूँगा। यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट रेस्पॉन्स कुछ लिखने की नीड नहीं है। Let's go with your try and then catch block. Over here you can write like dot error, ठीक है, कंसोल डॉट एरर, एंड यहाँ पे आप लिख सकते हो database connection फेल, ठीक है, आप कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं, database connection failed. एंड यहाँ पे अगर ऐसा होता है तो हम बोलेंगे we have this part process dot exit, हम बोल देंगे एकदम प्यार से आप बाहर निकल जाओ अगर कनेक्शन नहीं होता है। यहाँ पे डॉट की नीड नहीं हमें, ठीक है। एंड हाँ, अगर सब कुछ सेट होता है ट्राई के अंदर हम जाएंगे, वी नीड टू वेट, हमें वेट करना पड़ता है जब हम Mongoose की मदद से हम हमारे database के साथ कनेक्शन करना चाहते हैं। एंड ये जो यू आर आई है यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ। एक सेकेंड, इसको मैं कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ। एंड यहाँ पे हम एक कंसोल डॉट लॉग करा देते हैं ना, कि अगर लाइक ये परफेक्ट होता है सो हम लिख लिखा सकते हैं कि लाइक कनेक्शन है ना, so it's a connection successful to database, ठीक है, या परफेक्ट, दिस इज इट। अब ये जो कनेक्ट डीबी है, अगेन आपके एक्सप्रेस की दुनिया में आपको इसको गाइस ऑब्वियसली एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। So it's a module dot exports and या this is it connect DB, ठीक है। सो मेरा database का काम हो गया एंड मैं अपने लोकल जो database है उसके साथ में कनेक्ट हो रहा हूँ। सो अब मुझे server.js file पे जाना पड़ेगा। मैं एक लॉजिक लिखता हूँ, मैं ये बोलता हूँ सबसे पहले तो मुझे इसको गेट करना है। So it's a connect D B from कहाँ <laughs> फ्रॉम आपको लिखना पड़ेगा गाइस यहाँ पे dot forward slash we have our like utils forward slash D B या this is it dot JS by default है, सो इतना कोई टेंशन नहीं है। तो अब ये जो मेरा एक फंक्शन है ना, ये तो मेरा एक फंक्शन है, ये आपका एक प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है, ऑब्वियस ये प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है बिकॉज हम यहाँ पे वेट कर रहे हैं। सो मैं यहाँ पे चलूँगा, मैं बोलूँगा dot then if everything is fine you know, then आप उसके बाद जाके ये जो फंडा है इसको अपनाओ। ये जो पार्ट है इसको मैं एकदम लास्ट में ऐड कर देता हूँ इस तरीके से, दिस इज इट। सो अगर मेरा कनेक्शन database के साथ परफेक्ट होता है देन एंड देन ओनली आप इस मेरे ऐप server जो है आप उसको स्टार्ट कीजिए। पोर्ट नंबर मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ।
This is it. So ये था गाइस आपका server के साथ आपके I mean back end and then database को आप कैसे कनेक्ट कर सकते हो। तो मैं बस यहाँ जाऊँगा एंड बूम गाइस सी, देखिए server is running at port 5000, perfect, यही तो मुझे चाहिए था। So this is how you can connect with your database. And I know अब आपको लग रहा होगा अभी ये क्या था, मतलब ये कहाँ हम कनेक्ट हो गए। अब देखो मैं एक चीज़ बताता हूँ, कनेक्शन भले ही सक्सेसफुल हुआ हो, मैं अभी database के अंदर हूँ, सो मैं लिख सकता हूँ सो डेटाबेसेस, तो इतने सारे database ऑलरेडी है, बट अभी जो मैंने क्रिएट की थी वो मुझे यहाँ पे नहीं मिलेगा। And that, and there is a reason, and that reason is जब तक आप कोई भी लाइक database क्रिएट कर ले तो बट उसके अंदर अगर आप एक भी कलेक्शन क्रिएट नहीं करते देन वो आपको दिखाई नहीं देता है। सो, जब तक हम कोई कलेक्शन ऐड नहीं करेंगे हमारे database के अंदर वो हमें नहीं दिखाई देगा, ठीक है। सो या इसको मैं हटाता हूँ। सो गाइस अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा कि कैसे आप ओरिजिनल ये जो आपका एक्चुअल ऑनलाइन जो database है बेसिकली MongoDB Atlas, उसके साथ आप कनेक्ट कर सकते हो एंड उसके बाद जो भी आप डेटा लिखोगे वो यहाँ पे स्टोर हो जाएगा। तो वो हम कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। एंड नेक्स्ट वीडियो इसलिए भी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि मैं उसमें आपको एक इन्वायरमेंट वेरिएबल के साथ आ, मतलब मिलाना चाहूँगा जो लाइक आपका जो भी डेटा है उसको सिक्योर करने के लिए वो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होता है, ठीक है। सो या गाइस आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप आपको वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। मैं वन लास्ट टाइम बोल रहा हूँ, प्लीज़ आप इस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा। स्टार्टिंग का पार्ट एटलीस्ट इंस्टॉल कैसे करना है, ये जो मैंने Mongoose आपको दिखाया ओवर here, ये मैंने Mongoose क्यों लिखा एंड मैं ये कैसे लिख पा रहा था, मैंने ये कैसे कनेक्ट हुआ, प्लीज़ आप उसको जरूर एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। सो या गाइस वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ भर भर के share कर दीजिएगा। नेक्स्ट टारगेट है वन मिलियन सब्सक्राइबर, सो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.